तो दोस्तों Indigo Paints के शेर के रिजल्ट्स अभी आ चुके हैं और एक काफी अच्छे खासी ग्रोथ इसके प्रॉफिट में और सेल्स में देखने को मिली है और आईए तो एक बार ही चलते हैं हम एक बार ही इनके रिजल्ट्स देख लेते हैं बात कर लेते हैं क्या अभी भी इ इनके शेर ने एक महीने में 50% के रिटन दे दिया आप यहां देखे 1100 रुपे का हुआ करता था 1500 रुपीस के आसपास इसका शेर अल्रेडी एक महीने में पहुँच चुका है अब इसके शेर ने रिसेट्ली अभी कल इसके रिजल्स यहां पर आए हैं तो अगर हम रिजल् 45 करोड के आसपास हो गई है तो सेल्स में एक अच्छा खासा इंक्रीमेंट यहां पर देखने को मिला है अब पॉजटिव बात क्या है इसके साथ कि जो ऑपरेटिंग मार्जन्स है उसमें एक मैसिव इंप्रूमेंट है 14% के आसपास के ऑपरेटिंग मार्जन्स थे जो लगबग पिछले क्वाटर की कंपेरिजन में डबल इसके प्रॉफिट हो गए है लास्ट क्वाटर में 26 करोड हुआ करते थे जो बढ़कर 49 करोड हो गए है लगबग 90% से जाधा की ग्रूथ इसके प्रॉफिट में देखी है वही अगर हम लास्ट येर से कंपेर करते हैं लास्ट येर में मार्च 2022 के क्वाटर में 35 करोड के प्रॉफिट थे अगर हम येर ऑन येर भी देखते हैं तो 40% से जाधा की ग्रूथ इसके नेट प्रॉफिट में है चाहे हम सेल्स की बात करें हर एंगल से इस शेयर ने एक अच्छा खासा इंप्रॉफ्मेंट यहां पर देखा है तो एक अच्छी रिज Erfahr इस कंपनी के हैं और ह्यायस एवर सेल्स इस कंपनी की है एक कॉर्टर में प्रॉफिट एंपर इस कंपनी की है तो एक अच्छी इंप्रूव्मेंट देखने को मिल रह tv और अगर आप यहाँ पर इयह उन यह भी देखते हैं तो आपको देखने को मिलेगा पहला ऐसा साल है जब 1000 करोड की सेल का Net Markist Company ने पार कर लिया है सेल्स में लगबग 10-12% की ग्रोथ रही है एक साल की बात करें और नेट प्रॉफिट में अच्छा खासा ग्रोथ है 30-40% की ग्रोथ नेट प्रॉफिट में यहाँ पर देखने को मिली है तो ओवरॉल आप देखें सेल्स की ग्रोथ 10-5-3 साल-1 साल किसी भी पीरिड में देखिए प्रॉफिट की ग्रोथ देखिए 10 साल-5 साल-3 साल-1 साल हर टाइम जोन में एक अच्छी रिटरंस की कंपनी यहाँ पर देती हुई नजार आ रही है यह ग्रोथ के एंगल से अगर हम बात करते हैं अब बात आती है कि इसके शेर में ओल्रेडी 1500 तक इसका शेर अल्रेडी जा चुका है एक महीने में अच्छी खासी रिटरंस आ चुकी है लेकिन आपको यहाँ पर समझना है कि इसका शेर का अगर आप अल्टाइम हाई देखेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि आप देख सकते हैं 2600 रुपे के आसपास का ओल्टाइम हाई यहाँ पर इसके शेर में आपर नजर आ रहा है तो अभी भी अपने ओल्टाइम हाई से काफी अच्छा खासा गिरा हुआ है रिसेटली एक अच्छी खासी करेक्शन इसके शेर में आई थी अगर हम Price to Earning Ratio भी देखते हैं तो आप देख सकते हैं काफी नीचे लेवल पे इसके शेर किया हुई है लगबग 100 के आसपास की Median Price to Earning Ratio इसकी चला करती थी जो अभी गिरकर लगबग 50 के आसपास 54 के आसपास यहाँ पर चल रही है तो अभी भी Valuations इसकी काफी Discounted लेवल पे है अगर आप इसके Pears से Compare करते हैं तो अगर हम Asian Paints और Berger Paints जैसी कंपनियों से इसके Price to Earning Ratio को भी अभी Compare करते हैं तो अभी भी अच्छे खासे Discount पे यह Share यहाँ पर अविलेबल है 54 के आसपास की Price to Earning Ratio है जबकि जो बड़ी कंपनी से वहाँ पर 72, 73 के आसपास की Price to Earning Ratio यहाँ पर नजर आ रही है तो यहाँ पर अभी भी एक अच्छा कासा Upside इस कंपनी में आपको देखने को मिलने वाला है ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है और Long Term में एक Multibagger Share भी यह जाकर आने वाले टाइम में बन सकता है अब यह कंपनी दीरे-दीरे Chemical Business में भी उतर रही है Recently news आई थी कि इसने एक Chemical Company को भी पर्चेस किया तो अलग-अलग segments में भी यह कंपनी अब growth के लिए यहाँ पर उतरती ही नजर आ रही है सिर्फ 7000 करोड के आसपास का इसका market cap है तो मुझे यह कंपनी बहुत अच्छी लगती है मैंने पहले भी आपको कई बार जब हमने वीडियो में बात किये बताया है 1000 में हमने लगातार बात भी की थी इस company को अपने portfolio में एड करने पे अगर आपने उस time पे एड किया होगा already 50% की return यह share आपको एक डेड महीने में दे चुका और मुझे लगता है कि यह आने वाले time में एक multi-bagger share बनने की potential रखता है लेकिन याद रखिए यह मेरे personal views हैं बायस्ट हो सकते हैं क्योंकि मैं खुद भी इस company में एक investor हूँ मैं इस company में invest करके चल रहा हूँ तो मेरे views जो हैं वो इस company में बायस्ट भी हो सकते हैं तो अपने financial advisor से बात करके ही किसी भी company में invest करें और अभी तक अगर आपने मुझे Instagram पर follow नहीं किया तो link description में जाकर follow कर सकते हैं अभी तक अगर आपने अपना DMAT account नहीं खुलवा है तो उसका भी link मिल जाएगा जाकर DMAT account खुलवा सकते हैं मेरी तरफ से बस इतना ही दोस्तो धन्यवाद